Good morning students, class fifth, chapter है तीन नंबर हिंदी का अपनी वस्तु। उसके क्वेश्चन आंसर देखिए। इनको तो बोलने के लिए उच्चारण करना है आपको, आप कर लेंगे। पहला क्वेश्चन है, लड़ाई झगड़ा कौन कर रहे थे? तो लड़ाई झगड़ा कौन कर रहे थे? दो भाई, दो भाई आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे थे। क्वेश्चन लिख लोगे सर बच्चों। अगला है, दोनों भाई किसके लिए झगड़ा कर रहे थे? किसके लिए झगड़ा कर रहे थे बताओ बच्चों? जमीन पर अधिकार के लिए, जमीन पर अधिकार के लिए। किसके लिए? अधिकार के लिए। दोनों भाइयों को किसने समझाया? महात्मा ने। किसने समझाया? महात्मा ने। मैं हा ते आदा मा, महात्मा। थोड़ा साफ नहीं लिखा जा रहा तो ध्यान से देख लेना, महात्मा। अगला क्वेश्चन है, दोनों भाई क्या कर रहे थे? लड़ाई झगड़ा। क्या कर रहे थे? लड़ाई झगड़ा। महात्मा जी के लिए दोनों भाई क्या लाए? क्या लाने के लिए भोजन? क्या बोला था? भोजन लाने के लिए। और इसका आंसर लड़ाई झगड़ा। अगला क्वेश्चन, महात्मा जी ने झगड़ा रोकने के लिए दोनों भाइयों को क्या राय दी? क्वेश्चन हमारा ये है कि महात्मा जी ने दोनों को झगड़ा रोकने के लिए क्या राय दी भाई? उसने कहा कि जिस भूमि के लिए, जिस भूमि या जमीन के लिए झगड़ रहे हो, हो, हो क्या कर रहे हो? झगड़ रहे हो, उसी से पूछ लो, पूछ लो अस, उसका असली मालिक कौन है? यानी महात्मा जी ने कहा कि जिस जमीन के लिए आप लड़ रहे हो ना, उसी से पूछो ना कि वो है किसकी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भोजन बनवाकर मंगवाने के पीछे महात्मा जी का क्या उद्देश्य था? क्या उद्देश्य था भाई? दोनों भाइयों के क्रोध को शांत करना। क्या उद्देश्य था? दोनों भाइयों के क्रोध या गुस्सा, कुछ भी आप लिख दें वो सही होगा। किसको? क्रोध। थोड़ा लिखने में दिक्कत रहती है भाई इसमें, तो आप ध्यान से लिखना। क्रोध को शांत करना। ओके स्टूडेंट्स, दो क्वेश्चन हो गए, उतार लिए होंगे, इसको साफ कर दूं मैं, ठीक है, ये लो साफ हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा जी के अनुसार धरती ने क्या कहा? महात्मा जी के अनुसार धरती ने क्या कहा? इस क्वेश्चन का उत्तर देखिए, चार नंबर क्वेश्चन का उत्तर। क्या कहा धरती ने? मैं इन इन दोनों में से किसी की भी नहीं हूं। की नहीं हूं। ये दोनों अवश्य मेरे हैं। ये दोनों अवश्य मेरे हैं। मैंने इनकी कई पीढ़ियों को पाला है और जाते हुए भी देखा है, और जाते हुए भी देखा है।
स्टूडेंट क्वेश्चन याद भी हो गया, मैंने, मैं इन दोनों में से किसी की नहीं है और मैं, ये दोनों मेरे हैं और मैंने इनके कई पीढ़ियों को पाला है। स्टूडेंट, दोनों भाई लज्जित क्यों हुए? दोनों भाई लज्जित क्यों हुए? इनका आंसर है, दोनों एक दूसरे के लिए लड़ाई कर रहे थे, यानी एक दूसरे की जान लेने के ऊपर तुले हुए थे। जबकि जमीन ने क्या उत्तर दिया? जमीन ने कहा मैं किसी की भी नहीं हूं, यानी आप दोनों में से मैं किसी की नहीं हूं। इस ये बात सुनकर दोनों भाई लज्जित हो गए। Next question students, Mahatma ji ने दोनों भाइयों को कैसे समझाया? तो answer student six number question, six number, Mahatma ji ने दोनों भाइयों को क्या समझाया? तो स्टूडेंट देखिए, महात्मा जी ने दोनों भाइयों को समझाया कि वे व्यर्थ में ही झगड़ रहे हैं। का व्यर्थ में ही झगड़ रहे हैं। इस धरती पर किसी का कुछ नहीं है। बड़े-बड़े राजा, छत्रपति राजा हुए हैं, वो भी अपना अपना कहकर चले गए, परंतु साथ कुछ नहीं। यानी जब उनकी डेथ हुई तो साथ क्या लेके जाते हैं? कुछ नहीं लेके जाते। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हो गए स्टूडेंट्स। और आगे है दो आपके मुहावरे और उसको अभी करवाएंगे। स्टूडेंट्स मुहावरे, लाल पीला होना अत्यधिक क्रोधित होना, लाल पीला होना अत्यधिक क्रोधित होना। इसी प्रकार मुहावरे दिए हुए हैं। नौ दो ग्यारह होना भाग जाना, नौ दो ग्यारह होना भाग जाना। चोर है वो पुलिस को देखकर नौ दो ग्यारह हो गया। देखिए अगला मुहावरा, पसीना पसीना आना घबरा जाना, ये गलत लिखा हुआ है, घबरा जाना। जो चोर पुलिस को देखकर पसीना पसीना हो गया। तो ये वन टू थ्री, ये तीनों मुहावरे भी आपको कॉपी में लिखने हैं। Thank you, ये चैप्टर पूरा हो।